Hey loves, welcome to my channel Mysticism by Purba. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो, आज की जो रीडिंग है वो Tarot card reading हो गई एंड Tarot कार्ड की मदद से आज हम जानेंगे कि नेक्स्ट 48 आवर्स आपके लिए कैसे रहेंगे और जिस इंसान के बारे में आप सोच रहे हो वो अगले 48 घंटों में आपके लिए क्या महसूस करेंगे, क्या चलेगा उनके दिल में, क्या अगला कदम हो सकता है इनका इन नेक्स्ट 48 आवर्स में, यही आज हम देखेंगे। पूरी तरीके से timeless reading है। इस रीडिंग को आप जब भी देखोगे, इस वीडियो को आप जब भी देखोगे, उसके नेक्स्ट 48 आवर्स के लिए ये प्रेडिक्शन एप्लीकेबल रहेगी। तो आप सभी के लिए हैं, आप सब इसे किसी भी वक्त देख सकते हो गाइस। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, पेड रीडिंग्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा के लिए। ओके, सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। और अगर आप इंस्टा यूज़र हैं तो इंस्टा में भी ज़रूर जुड़िए। इंस्टा आईडी है Mysticism by Purba official. Okay, so चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। We have four of bows, we have queen of bows, wow, we have four of vessels in reverse, we have six of bows, we have three of bows, we have ace of stones, we have three of vessels. Okay, दो कार्ड ही ले लेंगे। We have ace of arrows and we have king of bows. Okay, so guys देख लेते हैं सबसे पहले कि आप जिस इंसान के बारे में सोच रहे हो उस इंसान की current feelings and next efforts अगले 48 घंटों में क्या होगा। सबसे पहले चीज़ with the four of bows and three of bows, यहाँ पे एनर्जी आ रही है। आपके पर्सन को ऐसा फील होगा कि they are responsible and they should create stability in this connection. ठीक है, उनकी एनर्जी ऐसी आएगी कि जो चीज़ें नहीं संभल रही है इस रिश्ते में, जो चीज़ें सही नहीं हो पा रही है, जो चीज़ों में स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही है आप दोनों के रिश्ते में, उसमें वो स्टेबिलिटी क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, उसमें वो चीज़ों को निभाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आपके साथ ताल से ताल मिलाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आपके साथ जुड़ने की, इस रिश्ते को सही तरीके से टिकाऊ करने की ये इंसान कोशिश करेंगे अगले अड़तीस अड़तालीस घंटों में, ठीक है। इनके दिमाग में ये चीज़ें चलेंगी कि मैं कैसे इस रिश्ते को स्टेबल कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, कैसे हम साथ में एकदम कंबाइंड एंड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाकर रह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। And with the queen of bows and ace of stone stones, definitely आपके पर्सन को ऐसा फील होगा कि उन्हें आप दोनों के रिश्ते का फाउंडेशन बनाना होगा, उन्हें आप दोनों के रूट्स को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। उन्हें फील होगा कि आप दोनों के बीच में प्यार बहुत है, लेकिन आप दोनों के बीच में कोई स्टेबिलिटी नहीं है, आप दोनों के बीच में कोई सीरियसनेस नहीं है, एक दूसरे को ज़िंदगी भर चाहने की इच्छा नहीं है, और अगर इच्छा है भी तो उस पर काम करने की एनर्जी नहीं है। तो उसे कहीं ना कहीं लाना होगा, कहीं ना कहीं हमें इतना मजबूत होना होगा कि कोई भी इस रिश्ते को तोड़ ना सके, कोई भी इस रिश्ते में इन्फ्लुएंस ना कर सके, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है कि आपके पर्सन को फील होगी, ठीक है। एंड उसी के चलते with the four of vessels in reverse and three of vessels, इनकी एनर्जी डिसअपॉइंटमेंट से पॉजिटिवनेस के तरफ शिफ्ट होगी, ठीक है। पहले ही देखिए इनकी जो एनर्जी थी पहले वो ऐसी थी कि नहीं, प्यार नहीं है, रिश्ता सच्चा नहीं है, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, हमारे सारे सपने टूट जाएंगे, इनके साथ हमारा कोई भविष्य नहीं हो पाएगा। लेकिन अब नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में आपके पर्सन फील करेंगे कि नहीं, उनका सोचना, उनका महसूस करना सब कुछ कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गलत था, ठीक है। एंड इस रिश्ते में प्यार भी है, ये रिश्ता कायम भी रहेगा, आप दोनों का साथ भी बना रहेगा और कोई रिश्ते को अलग नहीं कर सकता, कोई इस रिश्ते के बीच में नहीं आ सकता। तो उन्हें उनका प्यार बढ़ेगा, उनका आत्मविश्वास बढ़ेगा, उनका इस प्यार पे भी विश्वास बढ़ेगा नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में, जिसके चलते उनके मन, उनका मन बहुत उन्हें अच्छा महसूस होगा। उन्हें ऐसा फी, फील होगा कि उन्होंने फिर से आपको पा लिया है या बहुत जल्द फिर से आपको पा लेंगे। एंड उन्हें ऐसा लगेगा कि सब कुछ अब सही करना है, जो भी करना है कमिटमेंट के साथ करना है, ठीक है। क्योंकि with six of bows, ace of arrows and king of bows, आपके पर्सन समझदारी से काम लेंगे। वो अपने आप से प्रॉमिस करेंगे कि अब से वो आपके साथ सोच समझकर रिश्ते को अच्छे से आगे बढ़ाएंगे, ताकि वो भी डिसअपॉइंटेड ना हो, आप भी डिसअपॉइंटेड ना हो और आप दोनों खुशी खुशी लाइफ की शुरुआत साथ में मिलके कर सको। एक रीबर्थ चाहेंगे कि इस रिश्ते का हो एंड इस बार वो कहीं ना कहीं रेडी मुझे दिख रहा है नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में वो ज़रूर रेडी हो जाएंगे कि जैसे एक अच्छा रिश्ता निभाना चाहिए, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ वो चीज़ें करने के लिए ये पूरी तरीके से रेडी हो जाएंगे, ठीक है। एंड उनका अगला कदम ये होगा कुछ लोगों के लिए नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में डेफिनेटली ये बहुत ट्राई करेंगे एक अच्छे लवर बनने की, आपकी नज़रों में आपको इम्प्रेस करने की पूरी कोशिश ये करेंगे। फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए तो गारंटेड दिख रहा है एंड फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए हो सकता है कि अड़तालीस घंटों के बाद ये एफर्ट डालें, ठीक है, अगर आपका कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो। But things are getting better between you both. So अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ता ख़त्म होगा या ये इंसान बदल चुके हैं, नहीं, ये इंसान आ, समझेंगे आपके प्यार को, आप दोनों के रिश्ते को, इम्पोर्टेंस को, ठीक है। इनको रियलाइजेशन होगा डीप डाउन, ठीक है। एंड उसके चलते सामने से आकर हो सकता है ना बोले कि हाँ मुझे एहसास है इन सारी चीज़ों का, बट उसके लिए जो नेसेसरी एफर्ट्स डालनी चाहिए, ठीक है, और आपके साथ रहना चाहिए, वो सारी चीज़ों को ये करेंगे। ये चीज़ यहाँ पर क्लियरली दिख रही है। चलिए कुछ और भी कार्ड्स देखते हैं। We have two of cups, we have two of pentacles, we have knight of pentacles, we have six of wands. Next 48 hours आपकी लाइफ पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालेगा एंड uh, आपके लिए नेक्स्ट 48 आवर्स बहुत ज़्यादा लकी होंगे, क्योंकि सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि कोई भी इम्बैलेंस अगर आपके रिश्ते में, आपके लव लाइफ में चल रहा है तो वो सॉर्ट आउट होगा ही होगा, ठीक है। हो सकता है कि आपके नेक्स्ट 48 आवर्स में रियूनियन हो जाए या ये इंसान रियलाइज़ करके आपसे बात करें या कुछ अच्छा होगा आपके लव लाइफ में, डेफिनेटली होगा, ठीक है। और अगर बातचीत नहीं होती है, प्रैक्टिकली कोई एफर्ट्स आपको नहीं दिखते हैं अपने लव लाइफ में, स्टिल देन एनर्जेटिकली आपके पर्सन के अंदर तो ये चेंजेस आ ही रहे हैं, रियलाइजेशन आ ही रहा है, ठीक है। सो लव लाइफ में मुझे यहाँ दिख रहा है ग्रोथ, ठीक है। एंड uh, उसके बाद मुझे यहाँ दिख रहा है कि कोई एक बड़ी अचीवमेंट आपको नेक्स्ट 48 आवर्स में मिलेगी, बहुत बड़ी एक अचीवमेंट, एक कोई या फिर कोई एक बहुत बड़ा विश फुलफिलमेंट या फिर कोई बहुत बड़ा काम बन जाना जो नहीं बन रहा था, बहुत समय से अटक गया था, आप ट्राई किए जा रहे थे, ट्राई किए किए जा रहे थे, नहीं हो पा रहा था, ठीक है। या कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी आपको, आप वेटिंग में हो, वो अपॉर्चुनिटी आपको नेक्स्ट 48 आवर्स में, वो गुड न्यूज़, ठीक है, वो विश फुलफिलमेंट आपकी नेक्स्ट 48 आवर्स में गारंटीड हो जाएगी, मार्क माई वर्ड्स अगेन, ठीक है। तो ये कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी लाइफ में जल्दी आ ही नहीं रही थी, बहुत आपको तड़पा रही थी, आप वेट किए जा रहे थे, मेहनत किए जा रहे थे, रंग नहीं हिला रहा था, आएगा, अब आएगा नेक्स्ट 48 आवर्स में एक बड़ा गुड न्यूज़, ठीक है, बड़ा मिराकल, बड़ा अचीवमेंट, बड़ा मेजर वर्क अपॉर्चुनिटी, ठीक है, या किसी भी तरीके का इंटरव्यू लेटर या न्यू जॉब ऑफर, कुछ भी, कुछ भी एक बड़ा कोई चीज़ जो कि आपको financially and mentally, emotionally, energetically satisfy करेगी, अबंडेंट फील करवाएगी, तो वैसा कुछ एक बड़ा गुड न्यूज़ आपके, आपको मिलने वाला है नेक्स्ट 48 आवर्स में। ओवरऑल आपके नेक्स्ट 48 आवर्स मुझे लग रहा है बिजी रहेंगे काम करते हुए एंड uh, अपने डेली रूटीन को फॉलो करते हुए बिजी तरीके से आप गुजारोगे, you know. So you will feel happy, you will feel tired, you will feel grateful, you will feel loved. तो बहुत सारी फीलिंग्स, अच्छी अच्छी फीलिंग्स आप फील करेंगे नेक्स्ट 48 आवर्स के लिए, that is for sure.
सो गाइज़ ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइज़, तब तक के लिए बाय बाय।